नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study with D K में। दोस्तों आज हम आपके लिए बाल विकास और शिक्षा शास्त्र से संबंधित तीस प्रश्नों का एक प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं और आप CTET या अन्य टीईटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, लोकतांत्रिक शिक्षा व्यवस्था में निहित उद्देश्य हैं। तो देखिए यहाँ पर हम सीधे उत्तर को टिक करने की कोशिश करेंगे और आप उत्तर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आप बताना चाहते हैं तो बिल्कुल आपको उतना समय इसमें मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है ये है लोकतांत्रिक शिक्षा व्यवस्था से संबंधित। तो इसका हमारा यहाँ पर उत्तर जो रहेगा ये रहेगा ऑप्शन सेकंड। और ऑप्शन सेकंड जो दिया है बालक का पूर्ण एवं चहुमुखी विकास करना, ये हमारा यहाँ पर उत्तर होगा। देखिए लोकतांत्रिक शिक्षा व्यवस्था जो होती है उसमें बच्चे की रुचि, उसकी आवश्यकताओं आदि का उसमें ध्यान रखा जाता है और इन बातों का ध्यान जब हम रखते हैं लोकतांत्रिक शिक्षा व्यवस्था में तो बच्चे का चहुमुखी और पूर्ण विकास उसके अंदर होता है। तो यहाँ पर हमारा उत्तर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सेकंड, बालक का पूर्ण और चहुमुखी विकास करना। चलिए अगला प्रश्न है, बालकों के सामाजिक विकास की गति तीव्र हो तथा सामाजिक अंतर्क्रिया का स्वरूप खुला हो, इसके लिए आवश्यक है कि शिक्षक। तो इसके लिए यहाँ पर शिक्षक क्या कर, करेगा? तो यहाँ पर शिक्षक प्रजातंत्रात्मक साधनों का उपयोग अधिक से अधिक करें। तो देखिए यहाँ पर जो बच्चे का सामाजिक विकास होता है उस विकास की प्रक्रिया में उसका परिवार से लेकर के विद्यालय तक भी भागीदार होते हैं। और यदि शिक्षक की हम बात करते हैं तो शिक्षक प्रजातांत्रिक साधन, खेल, प्रक्रिया, सहानुभूति आदि का उपयोग करते हैं ताकि बालक का सामाजिक विकास जो है वो तेज हो और उसका अंतर्क्रिया का स्वरूप खुला हो। तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये हमारा उत्तर रहेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण का उदाहरण है। तो क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण का उदाहरण कौन सा है? तो ये रहेगा यहाँ पर ऑप्शन सेकंड जो रहेगा, कोह ब्लॉक डिजाइन परीक्षण। अब देखिए कोह ब्लॉक डिजाइन जो परीक्षण है ये क्या होता है? तो ये एक क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण का एक मॉडल होता है जिसमें सोलह कलर के घन प्रयोग में लाए जाते हैं और टेस्ट कार्ड की सीरीज में इसे ऐसे लोगों को आसानी से समझाया जा सकता है जिन्हें सुनने में समस्या हो। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, शिक्ष रिक्त स्थान शिक्षक अक्सर विद्यार्थियों की विशिष्ट क्षमताओं और कमजोरियों को पकड़ लेते हैं। तो यहाँ पर रिक्त स्थान की जगह पर कौन सा उत्तर आएगा? सामान्य शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े, आधुनिक या संवेदनशील। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा संवेदनशील शिक्षक अक्सर विद्यार्थी की विशिष्ट क्षमताओं और कमजोरियों को पकड़ लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम निर्माण के समय अनेक सिद्धांतों का ध्यान रखना होता है और निम्न सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत पाठ्यक्रम निर्माण के समय ध्यान देने योग्य नहीं है? तो यहाँ पर कौन सा हमारा उत्तर होगा जो ध्यान देने योग्य नहीं है पाठ्यक्रम निर्माण के समय? तो यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर इसका उत्तर रहेगा ऑप्शन सेकंड जो रहेगा, प्रत्येक स्तर पर पाठ्यक्रम में पूर्ण पृथकता होना चाहिए ताकि विद्यार्थी को अगली कक्षा में बिल्कुल अलग अनुभव हो। तो देखिए यहाँ पर यदि हम देखते हैं तो पाठ्यक्रम निर्माण के समय ये बात ध्यान रखना चाहिए कि प्रत्येक स्तर के पाठ्यक्रम एक दूसरे से संबंधित हो ताकि अगली कक्षा में समस्या का सामना ना करना पड़े। मतलब पाठ्यक्रम एक दूसरे से जुड़े हुए हो, कहने का मतलब ऐसा होना चाहिए, परंतु यहाँ पर ध्यान देने योग्य जो नहीं है। अगला क्वेश्चन है, वस्तुनिष्ठ परीक्षा प्रणाली के विषय में कौन सा कथन असंगत है? तो यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रणाली के विषय में जो कथन असंगत है वो है ऑप्शन फोर। इस प्रणाली में हाँ या ना में अथवा निशान लगाकर दिए जाते हैं ताकि विद्यार्थी की तार्किक शक्ति का विकास अधिक संभव होता है। तो ये कथन यहाँ पर असंगत है या हम कह सकते हैं गलत है, क्योंकि वस्तुनिष्ठ परीक्षा प्रणाली में प्रश्नों के उत्तर किसी चिन्ह विशेष के माध्यम से या एक या दो शब्दों के द्वारा दिए जाते हैं, ना कि हाँ या ना में। तो ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा ये यहाँ पर असंगत रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, संकल्पना का निर्माण क्या संदर्भित करता है? तो संकल्पना का निर्माण यहाँ पर संदर्भित करेगा मूल वाक्यों पर रूपांतरण के नियमों के अनुप्रयोग को। अब ये यहाँ पर मूल वाक्यों के रूपांतरण के नियमों के अनुप्रयोग को कैसे करेगा? तो देखिए संकल्पना चिंतन का मुख्य तत्व होता है और इसी तरह शिक्षण में मूल वाक्यों पर रूपांतरण के नियमों के अनुप्रयोगों को संकल्पना दर्शाता है। तो ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, शब्दार्थ और भाषा के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो शब्दार्थ और भाषा के अध्ययन को कहा जाता है अर्थ विज्ञान। ऑप्शन थर्ड जो रहेगा ये रहेगा। तो अर्थ विज्ञान से तात्पर्य है भाषा अध्ययन के दौरान शब्दों के अर्थों को ग्रहण करना।
चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन विस्लर द्वारा दी गई बुद्धि की परिभाषा का हिस्सा है? तो यहाँ पर विस्लर के द्वारा दी गई बुद्धि की परिभाषा जो है वो बुद्धि किसी भी व्यक्ति के द्वारा उद्देश्यपूर्ण ढंग से कार्य करने, तार्किक चिंतन करने और उसकी वातावरण के साथ प्रभावपूर्ण ढंग से क्रिया करने की एक योग्यता होती है, उसी को हम बुद्धि कहते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन थर्ड को देखते हैं, पर्यावरण के प्रति अनुकूलित होने की क्षमता जो रहेगा, ये भी एक प्रकार की बुद्धि है, यहाँ पर बुद्धि की परिभाषा का एक हिस्सा है। चलिए अगला है, अंकगणितीय समस्याओं के समाधान के लिए क्या आवश्यक है? तो देखिए अंकगणितीय समस्याओं के समाधान के लिए जो केंद्राभिमुखी चिंतन होता है वो आवश्यक होता है। अब ये कैसे आवश्यक होता है? तो केंद्राभिमुखी चिंतन में बालक केवल समस्या से संबंधित तथ्य एवं सोच का ही उपयोग करता है और ये विधि जो होती है ये गणित के समस्या समाधान के लिए उपयोगी भी होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये हमारा सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक रूप से विकसित परिपक्वता एवं नागरिकता के गुणों का समावेश करने के लिए निम्नलिखित में से सबसे अधिक अप्रभावी विधि। तो यहाँ पर सबसे अधिक अप्रभावी विधि जो रहेगी वो कौन सी होगी? तो देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड जो है, शिक्षार्थियों को सभी सामाजिक समस्याओं की गहन मनन चिंतन प्रशिक्षण प्रदान करना। देखिए बच्चे को हमें सामाजिक रूप से विकसित और परिपक्व और नागरिकता के गुणों का उसमें समावेश करना है और उसके लिए सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर अप्रभावी विधि होगी ये हमें इसमें से देखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड जो है ये शिक्षार्थियों को सभी सामाजिक समस्याओं के गहन चिंतन की का प्रशिक्षण देकर किसी बालक में परिपक्वता ना तो विकसित हो सकती है और ना ही उसमें नागरिकता के गुणों का विकास हो सकता है। तो इसलिए ये यहाँ पर अप्रभावी विधि मानी गई है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अंतर्व्यक्तित्व शिक्षा को प्रभावी ढंग से लागू कर सकता है? तो देखिए यहाँ पर चारों विकल्पों में से जो पहला विकल्प है हमारा ऑप्शन फर्स्ट, यहाँ पर विद्यालय के समस्त शिक्षार्थियों को इस प्रकार प्रशिक्षण दिया जाए ताकि सभी विद्यार्थी प्रत्येक वर्ग के प्रति धैर्य सहनशीलता के गुणों को स्वयं में विकसित कर सके। अब देखिए अंतर्व्यक्तित्व से जो शिक्षा होती है उसका अर्थ होता है कि जब बालक आपस में मिल करके शिक्षा ग्रहण की प्रक्रिया में भाग लें, तो इसे प्रभावी ढंग से लागू करने के लिए उन्हें प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए ताकि प्रत्येक विद्यार्थी में प्रत्येक वर्ग के प्रति धैर्य सहनशीलता के गुणों को वो स्वयं में विकसित कर सके।
तो ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये यहाँ हमारा उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, सृजनात्मक चिंतन के संबंध में कथन सत्य है। तो देखिए यहाँ पर कौन सा कथन यहाँ पर सत्य रहेगा। तो फर्स्ट दिया है इसे अपसारी चिंतन भी कहते हैं, सेकंड दिया है सृजनात्मकता का परिणाम दुनिया के सभी आविष्कार हैं, और ऑप्शन थर्ड दिया है दोनों। तो बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन थर्ड जो रहेगा दोनों ही इसके उत्तर रहेंगे, क्योंकि इसे अपसारी चिंतन भी कहा जाता है और इसी के कारण दुनिया में कई आविष्कार भी हुए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गिलफोर्ड का विचार था कि बुद्धि में कुल मिलाकर के रक्त स्थान कारक होते हैं, जिनकी व्याख्या उन्होंने अपनी अपने बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत में की है। तो देखिए गिलफोर्ड का विचार जो था कि बुद्धि में कुल मिलाकर के एक सौ पचास कारक होते हैं और उन्होंने उसकी व्याख्या अपने बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत में भी की है। बहुकारक सिद्धांत बुद्धि का महत्वपूर्ण सिद्धांत है और इसे किसने दिया? तो देखिए बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत जो हैं ये दिया है थॉर्नडाइक ने, और इनके अनुसार जो बुद्धि होती है वो कई कारकों से मिलकर के बनी होती है या बुद्धि कई तत्वों का एक समूह है। तो यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये हमारा उत्तर होगा। तदाम्य तदात्म्य सुरक्षा युक्ति अपनाने से समायोजन के संदर्भ में क्या महत्व है? तो यहाँ पर इसका उत्तर जो रहेगा ये रहेगा हमारा ऑप्शन सेकंड, किसी महापुरुष से तादात्म्य कर तनाव की पीड़ा से मुक्ति पाना। तो यहाँ पर किसी महापुरुष से तादात्म्य कर तनाव की पीड़ा से मुक्ति पाना और वह सुरक्षा उपाय है जिससे अपनाने से व्यक्ति में समायोजन विकसित हो जाता है। तो ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये यहाँ पर इसका उत्तर रहेगा। चलिए, किसी बालक को मशीन के पुर्जों की काम करने की कार्यविधि सिखाते समय मशीन के पुर्जे दिखाए जाते हैं, तो इस प्रकार बालक में पैदा हुई सोच होती है। अब इस प्रकार से बालक में कौन सी सोच पैदा हुई होती है? तो यहाँ पर वास्तविक सोच, अवास्तविक सोच, तर्क संगत, रचनात्मक सोच। तो उत्तर रहेगा वास्तविक सोच, ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा, क्योंकि यदि बालक को प्रयोगों के माध्यम से सिखाया जाए तो बालक में वास्तविक सोच का विकास होता है और इस प्रकार मशीन के पुर्जों की कार्यविधि सीखते समय मशीन के पुर्जे भी दिखाए जाते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट हमारे यहाँ पर उत्तर रहेगा। अगला है, एक परीक्षण विश्वसनीय माना जाता है यदि वह कौशलों को मापता है, काम करते समय बाह्य कारकों से अप्रभावित रहता है, विभिन्न अवसरों पर जांच कर एक व्यक्ति को समान अंक दे। और ऑप्शन फोर्थ है, सही भविष्यवाणी करे कि असल ज़िंदगी में कौन सफल होगा। तो इसका उत्तर जो रहेगा ये रहेगा, एक विश्वसनीय एक परीक्षण विश्वसनीय तब माना जाता है जब विभिन्न अवसरों पर जांच कर एक व्यक्ति को समान अंक दे।
ऑप्शन थर्ड जो रहेगा ये हमारा उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, कोलबर्ग के द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास सिद्धांत की प्रथम अवस्था पूर्व रूढ़िगत अवस्था में निहितार्थ है। तो इसके अंदर क्या निहितार्थ है? तो इसमें होता है इस अवस्था में बालक सही और गलत से मिलने वाली सजा और उपहार पर निर्भर करता है। ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये हमारा उत्तर रहेगा। और ये प्रथम अवस्था मानी है नैतिक विकास की, और चार से लेकर के दस वर्ष तक ये होती है। चलिए अगला है, बाल केंद्रित शिक्षा की विशेषता नहीं है। तो बाल केंद्रित शिक्षा की कौन सी विशेषता नहीं है? तो शिक्षक की दृष्टि सरल और रुचिपूर्ण होना, क्योंकि दृष्टि सरल और रुचिपूर्ण होने से मतलब यहाँ पर बाल केंद्रित जो शिक्षा होती है ये वो शिक्षा होती है जिसमें बालक की रुचि और उसकी आवश्यकताओं पर विशेष ध्यान दिया जाता है, ना कि शिक्षक की रुचि पर। तो इसलिए ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये उसकी विशेषता नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है, प्रतिभावान छात्र कब अपनी क्षमता को पहचानते हैं? तो देखिए प्रतिभावान छात्र जो होते हैं वो अपनी क्षमता को कब पहचानते हैं? तो जब वे दूसरे विद्यार्थियों से सीखते हैं। अब दूसरे विद्यार्थियों से सीखने से मतलब क्या है कि समावेशी शिक्षा जो होती है एक ऐसा वातावरण प्रदान करती है जिसमें प्रत्येक विद्यार्थी सुरक्षित एवं प्रोत्साहित महसूस करता है और यहाँ बच्चे अपने विचारों को स्वतंत्र रूप से व्यक्त कर सकते हैं। तो ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा ये हमारा उत्तर रहेगा। अगला है, अध्यायों को जल्दी पूरा करने के लिए शिक्षक अपनी पसंद के विद्यार्थी समूह से उत्तरों की अपेक्षा करते हैं। तो यह है, तो यह जब शिक्षक ऐसा करते हैं कि अपनी पसंद के विद्यार्थी समूह से उत्तरों की अपेक्षा करते हैं तो यह दूसरे विद्यार्थी को समान अवसर से वंचित करता है। ऑप्शन थर्ड जो रहेगा ये हमारा उत्तर रहेगा, क्योंकि शिक्षक को सिर्फ अपने पसंद के विद्यार्थी से उत्तर की अपेक्षा न करते हुए सभी विद्यार्थियों से करना चाहिए, क्योंकि दूसरे विद्यार्थी इस अवसर से वंचित हो जाते हैं इस स्थिति में। चलिए तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। अगला है, योग्यता समूहीकरण के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर हमें योग्यता समूहीकरण को ध्यान में रखते हुए इसका सत्य कथन पहचानना है। तो चलिए चारों को देख लेते हैं। फर्स्ट है, विद्यार्थी समरूप समूह में बेहतर सीखते हैं। सेकंड है, यहाँ पर सुगम एवं प्रभावी शिक्षण के लिए कक्षा एक कक्षा समरूप होना चाहिए। और थर्ड है, बच्चे असहिष्णु होते हैं और भेदों को स्वीकार नहीं करते हैं। फोर्थ है, यहाँ पर विभिन्न योग्यता वाले समूह को ग्रहण करने के लिए शिक्षक बहुस्तरीय शिक्षण अपना सकते हैं। तो ऑप्शन फोर्थ ही यहाँ पर सत्य कथन है।
चलिए अगला प्रश्न है, अधिगम में मूल्यांकन की विशेषता है। तो देखिए अधिगम में मूल्यांकन की क्या विशेषता होती है, तो सूचना अध्यापक के द्वारा एकत्रित की जाती है, बिल्कुल सही है। इसके द्वारा पहले प्राप्त की गई शिक्षा पर नजर डालता है, ये भी सही है। थर्ड यह शिक्षा प्राप्ति के बाद किया जाता है, ये भी सही है। उपरोक्त सभी यहाँ पर सही। तो ऑप्शन फोर्थ हमारा यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा छोटे शिक्षार्थियों के पढ़ने की कठिनाई का संकेत नहीं है? तो यहाँ पर अक्षर शब्दों को पहचानने की कठिनाई, तेज गति और प्रवाह के साथ पढ़ने में कठिनाई, थर्ड है शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई, और फोर्थ है वर्तनी में कठिनाई। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन थर्ड, क्योंकि ये पढ़ने की कठिनाई का संकेत नहीं है। ऑप्शन थर्ड उसका उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वंशानुक्रम से संबंधित कारक है? तो वंशानुक्रम से संबंधित कारक को यहाँ देखते हैं तो सामाजिक गतिविधियों में भागीदारी, साथ ही समूह के प्रति दृष्टिकोण, भाषा, आंखों का रंग। तो उसका सही उत्तर जो रहेगा ये रहेगा आंखों का रंग, ये एक वंशानुक्रम से संबंधित कारक होता है। और वंशानुक्रम जो होता है वो हमारे माता पिता से हमें जेनेटिक रूप से ये चीज़ें मिलती है, तो उसमें गुण लक्षण आदि जो होते हैं ये माता पिता के समान हुआ करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन फोर्थ जो कारक रहेगा। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि के माप में प्रयोग नहीं किया जा सकता? तो बुद्धि के माप में जो प्रयोग नहीं किया जा सकता है तो प्रश्न का उत्तर देने में लगने वाला समय, सेकेंड है विद्यार्थी की अनुकूल क्षमता, थर्ड है शिक्षा विद्यार्थी के शिक्षक का ध्यान आकर्षित करने की योग्यता, और फोर्थ है पियाजे संबंधी कार्य। तो इसका जो उत्तर रहेगा ये रहेगा हमारा ऑप्शन थर्ड जो रहेगा, विद्यार्थी की शिक्षक का ध्यान आकर्षित करने की योग्यता, ऑप्शन थर्ड जो रहेगा, क्योंकि अध्यापक का ध्यान आकर्षित करने की योग्यता विद्यार्थी के बुद्धि के मूल्यांकन का आधार नहीं हो सकती है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अवलोकन गार्डनर की बहुबुद्धि सिद्धांत का समर्थन करता है? तो ये रहेगा ऑप्शन फर्स्ट है, मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल एक योग्यता को प्रभावित करती है, न कि संपूर्ण को। तो इसका जो उत्तर रहेगा वो रहेगा हमारा ऑप्शन फर्स्ट, क्योंकि बहुबुद्धि सिद्धांत का समर्थन हमें यहाँ पर देखना है, तो उस हिसाब से एक भाग में क्षति केवल एक योग्यता को प्रभावित करती, न कि संपूर्ण मस्तिष्क को। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बाल केंद्रित शिक्षा का आधार है? अब यहाँ पर बाल केंद्रित शिक्षा का जो आधार है वो कौन सा है? तो व्यक्तिगत विभिन्नता, बाल अधिकार, मुफ्त अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ और सभी बालक सभी प्रकार समान होते हैं। तो यहाँ पर बाल केंद्रित शिक्षा का आधार कौन सा है?
इसका उत्तर रहेगा ऑप्शन फर्स्ट, व्यक्तिगत विभिन्नता, क्योंकि प्रत्येक बालक की सीखने की दर अलग अलग होती है, तो बालक आधारित शिक्षा के द्वारा इस समस्या को व्यक्तिगत रूप से हल किया जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न है, ऐसा निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा वातावरणिक कारक नहीं है जो मानव विकास को प्रभावित करता है? ऑप्शन फर्स्ट है संस्कृति, शिक्षा की गुणवत्ता, शारीरिक ढांचा, पोषण की गुणवत्ता। तो यहाँ पर उत्तर रहेगा ऑप्शन थर्ड जो रहेगा शारीरिक ढांचा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी तीस प्रश्न जो हैं ये खत्म होते हैं और उम्मीद करते हैं आपको प्रश्न पसंद आए होंगे। यदि आपको पसंद आते हैं तो कमेंट्स करना ना भूलिएगा और आप हमारे साथ इस तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं जल्दी ही अगले वीडियो में।